अगर आप किडनी पेशेंट हैं तो ज़रूर देखें ये वीडियो। किडनी पेशेंट खा सकते हैं ये पांच फल। कौन से हैं ये पांच फल, चलिए देखते हैं वीडियो में। नमस्कार, Bharat Homeopathy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे पांच फल जो किडनी पेशेंट खा सकते हैं। किडनी पेशेंट्स की हेल्थ में काफ़ी बड़ा रोल उनकी डाइट का होता है, इसलिए कभी भी कोई किडनी पेशेंट अपनी डाइट में कोई चेंज करता है या फिर कुछ नया खाने की कोशिश करता है या सोचता भी है तो उसके मन में कई चीज़ें चलने लगती हैं। लाइक अगर कोई किडनी पेशेंट कोई फल खाता है तो उसके दिमाग में ये चीज़ ज़रूर आती है कहीं ये फल उसके शरीर को या उसकी किडनी को गलत इफ़ेक्ट तो नहीं डाले या फिर उसकी किडनी को इससे नुकसान तो नहीं पहुंचेगा। तो ऐसे में ज़रूरी है आपको पता हो आपको खाना क्या है। तो आज मैं आपको ऐसे पांच फल बताने वाला हूं जो किडनी पेशेंट आराम से खा सकते हैं और ये फल उनकी किडनी पर बुरा इम्पैक्ट भी नहीं डालेंगे। सबसे पहले तो किसी भी किडनी पेशेंट को खट्टे फल नहीं खाने होते। किडनी पेशेंट जब भी कोई फल अपनी डाइट में इंक्लूड करता है तो उन्हें उस फल का potassium लेवल और मिनरल लेवल पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी किडनी का एक काम आपकी बॉडी में मिनरल्स और विटामिन्स का बैलेंस बनाना भी होता है। तो ऐसे में आपको आपकी किडनी की सिचुएशन या आपकी किडनी फंक्शन रिपोर्ट के हिसाब से ही अपनी डाइट में कोई भी फल इंक्लूड करना चाहिए। मेरे कहने का सिर्फ यही मतलब है कि अगर आपकी बॉडी में potassium लेवल या सोडियम लेवल हाई है तो आप potassium और सोडियम रिच fruits को अपनी डाइट में इंक्लूड ही ना करें, क्योंकि ये आपकी किडनी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब मैं आपको ऐसे पांच फलों के बारे में बताने वाला हूं जो किडनी पेशेंट खा सकते हैं। इनमें सबसे पहले आता है सेब। सेब खाने से किडनी पेशेंट का शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। किडनी पेशेंट को अपना शुगर लेवल कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में सेब उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। वे सेब खा सकते हैं बिना शुगर लेवल बढ़ने की चिंता किए, क्योंकि ये आपके शुगर लेवल को मेंटेन करता है। वहीं सेब खाने से ब्लड सर्कुलेशन भी सुधरता है, डाइजेस्टिव सिस्टम और लीवर भी स्ट्रांग होते हैं और आपके इम्यून सिस्टम में भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलती है। इसलिए किडनी के पेशेंट सेब खा सकते हैं। लेकिन जैसे अगर आप नॉर्मल डॉक्टर के पास जाते हैं तो नॉर्मल डॉक्टर आपको यही सलाह देते हैं कि आप सेब छिलके के साथ खाएं, लेकिन अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो आप सेब को छील कर ही खाएं, क्योंकि सेब के छिलके में कुछ ऐसे विटामिन्स और कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो किडनी पेशेंट्स के लिए अच्छे नहीं होते। साथ ही अगर आप सेब को दूध के साथ खाते हैं तो इससे आपको उल्टी हो सकती है, क्योंकि दूध में हाई प्रोटीन होता है और किडनी पेशेंट में अक्सर प्रोटीन लॉस की प्रॉब्लम देखी जाती है। हमारा अगला फल है अमरूद। कहने को अमरूद एक फल है, लेकिन इसके गुणों की बात करें तो ये किडनी पेशेंट्स के लिए वरदान से कम नहीं है, क्योंकि अमरूद खाने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, शुगर कंट्रोल में रहती है, कोलेस्ट्रॉल लेवल भी आपका कंट्रोल में रहता है और साथ ही अमरूद आपका हीमोग्लोबिन लेवल भी इंक्रीज करता है और इसके अलावा अमरूद आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी स्ट्रांग बनाता है। बेसिकली होता क्या है, अमरूद के छिलके के ठीक नीचे विटामिन सी होता है जो डाइजेशन को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। लेकिन किडनी पेशेंट को एक बात का खास ध्यान रखना होता है कि वो अमरूद खाते समय उसके बीज बाहर निकाल लें, क्योंकि अमरूद के बीज किडनी पेशेंट्स की किडनी में स्टोन बना सकते हैं और अगर आप किडनी स्टोन के पेशेंट हैं तो आप अमरूद बिल्कुल भी ना खाएं, क्योंकि अमरूद के बीज आपके लिए बहुत खतरनाक हो सकते हैं। अब इसके बाद आता है हमारा अगला फल जो है पपीता। ये एक ऐसा फल है जो हर बीमारी में पेशेंट्स को दिया जाता है। किडनी पेशेंट्स में अक्सर कब्ज की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो ऐसे में पपीता उनकी इस प्रॉब्लम को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। साथ ही इससे ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है। किडनी पेशेंट्स के लिए ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखना काफ़ी मुश्किल टास्क हो जाता है। ऐसे में वो किडनी पेशेंट्स पपीता खा सकते हैं, क्योंकि पपीता उनके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने में काफ़ी मदद करता है। कई किडनी पेशेंट्स में गाउट यानी गठिया की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनके लिए भी पपीता काफ़ी फायदेमंद है। साथ ही पपीता में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपकी किडनी के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, जो आपकी स्वेलिंग को कम करने में आपकी हेल्प करते हैं। लेकिन वहीं मैं आपको बता दूं, पपीते को हर किडनी पेशेंट नहीं खा सकते, क्योंकि जिन किडनी पेशेंट्स की किडनी शुगर की वजह से खराब हुई है उन्हें पपीता नहीं खाना है, क्योंकि पपीता में शुगर बहुत होती है और ये उनके लिए खतरनाक हो सकता है। इसलिए पपीता को अपनी डाइट में इंक्लूड करने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह एक बार जरूर ले लें। किडनी पेशेंट्स के लिए अगला फल है क्रैनबेरी। किडनी पेशेंट्स अपनी डाइट में क्रैनबेरी को शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट किडनी पेशेंट्स को यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, तो क्रैनबेरी उन प्रॉब्लम्स को ठीक करने में काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि क्रैनबेरी में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट्स और सैलिसिलिक एसिड होता है। साथ ही इसमें प्रो एंथोसाइनिन होते हैं जो आपके ब्लैडर की वॉल पर बैक्टीरिया और सेल्स को मिलने से रोकते हैं और इससे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और यूरिन प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। किडनी पेशेंट्स के लिए अगला फल है खरबूजा। किडनी स्टोन की समस्या से परेशान पेशेंट खरबूजे का सेवन कर सकते हैं। खरबूजे में भरपूर मात्रा में पानी और ऑक्सीकाइन होता है। ऑक्सीकाइन एक तरह का एलिमेंट है जो किडनी स्टोन की समस्या को ठीक करता है। खरबूजे में विटामिन सी काफ़ी अच्छे अमाउंट में होती है, जिस वजह से ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। वहीं किडनी पेशेंट का इम्यून सिस्टम काफ़ी वीक हो जाता है, जैसा कि आप लोगों को पता है, तो उनके लिए खरबूजा काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए। इवन अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं या आपकी किडनी की प्रॉब्लम की वजह से आपका शुगर लेवल बढ़ रहा है, तो भी आप खरबूजा खा सकते हैं, लेकिन लिमिटेड अमाउंट में ही। साथ ही ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी अच्छा करता है, क्योंकि पपीता क्या करता है, आपके ब्लड को पतला करता है, क्योंकि इसमें एंडोसाइन केमिकल होता है जो आपको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम से बचाता है और आपके ब्लड को पतला करता है। तो ये थे वो पांच फल जो किडनी पेशेंट खा सकते हैं, लेकिन आप अपनी डाइट में किसी भी फल को शामिल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें, क्योंकि उन्हें आपकी एक्चुअल सिचुएशन का पता होता है। और भूल कर भी इन फलों का जूस ना पिएं, क्योंकि किडनी पेशेंट की लिक्विड डाइट भी काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है। अगर आप भी किडनी पेशेंट हैं तो आप सीधा कॉल कर हमारे डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन नीचे दिए गए नंबर्स पर मिलता है। साथ ही अगर आपको या आपके किसी रिलेटिव को भी किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको देर नहीं करनी है, जल्द ही कॉल करना है Bharat Homeopathy में, क्योंकि यहाँ आपको free of cost consultation provide किया जा रहा है। अब आपके मन में एक सवाल आया होगा कि Bharat Homeopathy ही क्यों? तो इसका सीधा सा जवाब है क्योंकि Bharat Homeopathy में हम आपके शारीरिक और मानसिक बल दोनों को ध्यान में रखते हुए आपको दवाइयाँ देते हैं जो ईजिली आपकी बॉडी में डिसॉल्व हो जाती हैं और अपना असर जल्दी दिखाना शुरू कर देती हैं। और साथ ही अगर आप ऐसे ही और इम्पोर्टेंट और यूजफुल वीडियोस देखना चाहते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.